हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये है मटर और आज मैं अपने छत पे मटर को उगाने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स मैं इसे बीज भंडार से मंगाई हूँ। अगर आपके घर की मटर हो तो और भी अच्छी बात है, आप बिल्कुल आराम से मंगा उगा सकते हैं। मेरे पास नहीं था इसलिए मैं बीज भंडार से मंगाई हूँ। तो फ्रेंड्स इन्हें उगाना बहुत ही आसान है और ये देखिए जो है सीलिंग ट्रे है, तो इसी में मैं मटर को उगाऊँगी। आप चाहे तो डायरेक्ट गमले या कंटेनर में इन्हें उगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मैं मिट्टी की बात करूँ तो फ्रेंड्स मैं वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट और थोड़ी सी मिट्टी का उपयोग कर रही हूँ। आप चाहे तो वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट या फिर वर्मी कंपोस्ट ना हो तो गोबर के खाद को भी मिला के अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं। अगर वो भी ना हो तो बिल्कुल फोरस मिट्टी में भी आप इन्हें उगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं जो है सबको अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। मिलाने के बाद जो है ट्रे में भरूंगी, फिर उसके बाद जो है मटर को लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए मैं जो है सभी होल को जो है इनसे कवर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि मैं अगली बार भी जो है मटर को उगाई थी और बहुत ही अच्छी तरह से जो उसमें ढेर सारे मटर के फल लगे थे। लेकिन फ्रेंड्स अब की बार तो कम चांस है। बता दें क्यों कि मेरे यहाँ जो है ढेर सारे बंदर हैं, आप लोग जानते ही हैं। बच गया तो और अच्छी बात, नहीं बचेंगे तो भी कोई बात नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा मन कर रहा था ना, इसलिए जो है मैं मटर को उगाने जा रही हूँ। ये देखिए तो फ्रेंड्स मैंने अच्छी तरह से जो है ट्रे में मिट्टी को भर दी और इन्हें थोड़ा सा साफ़ कर लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा गंदगी हो गई है। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने जो है सबको अच्छी तरह साफ़ कर लिया और अब जो है इनके ऊपर से पानी का थोड़ा सा सावर कर देते हैं ताकि इनमें नमी अच्छी खासी बनी रहे। देखिए तो फ्रेंड्स मैं अगली बार ना सीलिंग नहीं की थी, बिल्कुल आराम से जो डायरेक्ट कंटेनर में ही मटर को उगाई थी और बहुत ही अच्छी तरह से उग गए थे। और अब जो है इनमें मटर के दाने बिछा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने एक एक दाने जो है मटर के डाल दिए हैं और इनके ऊपर से जो है फिर से थोड़ी सी मिट्टी को हम डाल रहे हैं। बहुत ही हल्की परत बिछाएंगे फ्रेंड्स मिट्टी का। और थोड़ा थोड़ा जो है हमने उंगली से बीज को जो है नीचे टच किया है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने जो है अच्छी तरह से इन्हें कवर कर दिया है और मैं दोबारा फिर से इनके ऊपर से जो है सावर कर रही हूँ।
देखिए तो फ्रेंड्स मैंने इन्हें जो है अच्छी तरह से पानी दे दिया है और अब जो है मैं इन्हें थोड़ा छाँव में रखूँगी और देखते हैं कि कब तक हमारी जो मटर है उगती है। थोड़ा इंतज़ार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सात दिन लगभग हो गए और अब देखिए हमारे जो मटर हैं उग उग चुके हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में, देखिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक और समस्या मैं आपको बता दूँ कि गिलहरियाँ आती हैं और कुछ मटर के पौधे को जो है गिलहरियाँ खा चुकी हैं, फिर भी जो है वो धीरे धीरे उग जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं है। हमें उनसे कोई नाराज़गी नहीं है फ्रेंड्स, उनकी मर्ज़ी उन्हें अच्छा लगता है खाएँ। तो फ्रेंड्स देखिए सभी मटर के दाने हमारे उग चुके हैं। और अब जो है हम इन्हें निकाल कर बड़े से कंटेनर में लगाएँगे। तो फ्रेंड्स इन्हें ग्रो करना बहुत ही आसान है। वैसे आपको बता दूँ कि इस समय तो सीज़न चल रहा है, खेतों में भी लोग मटर चने बो रहे हैं। तो मेरा भी मन किया, मैंने कहा चलिए हम छत पर भी उगा सकते हैं इन्हें। देखिए तो सब के सब जो है ग्रो हो गए हैं और जिसमें खाली दिखाई दे रहा है तो वो गिलहरी खा गई हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से जो है हमारी मटर उग चुकी है। तो फ्रेंड्स इन्हें ले चलते हैं और थोड़ा इन्हें निकाल कर जो है कंटेनर में लगाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे रख दी और अभी मैं आपको दिखाती हूँ और ये भी बता दें आपको ना कि बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। अगर आपका मन कर रहा है चना मटर उगाने का तो बिल्कुल आराम से आप अपने घर पर जो है छत पर या फिर बालकनी में कहीं भी इन्हें ग्रो कर सकते हैं। लेकिन हाँ, धूप की थोड़ा ज़्यादा ज़रूरत होगी इन्हें। तो फ्रेंड्स थोड़ा हम जो है इन्हें निकाल कर देखते हैं। वैसे आपको बता दूँ कि इनमें ढेरों रूट्स बनी होंगी, इससे नहीं निकल रहा है, चम्मच ला रहे हैं। ये देखिए मैंने कांटे वाला चम्मच ले लिया है और इनसे बिल्कुल आराम से ये निकल जाएँगे। बहुत ही सावधानी से हम इन्हें निकालेंगे। ये देखिए, ये देखिए कितनी अच्छे से जो है हमारी मटर लगी हुई है और इनमें देखिए कितनी ज़बरदस्त रूट्स बनी हुई है। देखिए तो फ्रेंड्स इनसे क्या होता है ना कि हमारी जो मटर अगर मान लीजिए हम इन्हें कंटेनर में लगाते हैं तो इनकी ग्रोथ और भी अच्छी होगी। देखिए तो सीडलिंग करने का यही मतलब होता है कि अगर हम दूसरे कंटेनर में लगाते हैं तो बहुत ही आसानी से इनकी ग्रोथ होती है और बहुत ही जल्दी इनमें फल भी आते हैं। तो फ्रेंड्स अब जो है इनमें जो हम थोड़ा सा रख देते हैं और अब मिट्टी की बात कर लेते हैं।
काफ़ी भारी है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये टूटा हुआ कंटेनर है तो फ्रेंड्स इसी में मैं दो चार दिन पहले जो है, देखिए, इनमें गोबर की खाद है और मिट्टी तो ये सब मैं भर कर जो छोड़ दी थी। ये देखिए, क्योंकि मुझे मुझे जो है इनमें मटर ग्रो करना था, इसलिए जो है मैं इनके लिए खेत बना ली हूँ। ये देखिए तो खूब अच्छी तरह से मिट्टी को हम थोड़ा बारीक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने इनमें गोबर की खाद मिलाई है, आप चाहे तो वर्मी कंपोस्ट मिला मिला सकते हैं। ये देखिए, खूब अच्छी तरह से मैंने जो है बारीक कर लिया इन्हें। अब इन्हें बराबर भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि आज की हमारी ये जो वीडियो है ना, थोड़ा लंबी बन रही है और वैसे भी काफ़ी इंतज़ार भी करना पड़ता है। ये देखिए, मैंने बराबर कर लिया और अब हम जो है मटर के पौधे को निकाल रहे हैं, निकाल कर जो है रख रहे हैं। इस तरह से हम बिल्कुल आराम से रख देंगे। तो फ्रेंड्स हमने जो है कुछ पौधों को निकाल लिया है मटर के और अब बिल्कुल आराम से जो है छोटा छोटा गड्ढा बनाएँगे, फिर उसके बाद इन्हें लगाएँगे। ये देखिए, इस तरह से थोड़ी थोड़ी जगह छोड़कर जो है इस तरह से हम लगाएँगे। तो फ्रेंड्स ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। अगर आपका मन करता है तो आप घर पर बिल्कुल आराम से मटर को ग्रो कर सकते हैं। इस तरह से देखिए हमने जो है तो फ्रेंड्स हमने किनारे किनारे लगा दिया और जो बीच में जगह है उसमें भी लगा देते हैं। ये देखिए।
इस तरह से जो है हम सभी मटर के पौधे को लगाएँगे और वैसे भी अभी तो कुछ ज़्यादा ही हैं तो फ्रेंड्स मैं उन्हें अलग गमले में लगाऊँगी। इस तरह से करके जो है, अब बहुत ही आराम से देखिए लग जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस मिट्टी आपकी जो है बिल्कुल फोरस होनी चाहिए। अगर हम गमले में वगैरह में लगाते हैं तो थोड़ी सी सावधानी रखनी पड़ती है। ये देखिए। देखिए तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि अगर हमें मिट्टी मिल जाती है तो फ्रेंड्स उस मिट्टी में जो है मैं गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट डालकर जो उसे छोड़ देती हूँ। बाय the way अगर मान लीजिए हमें कोई पौधा लगाना होता है तो हमें बहुत ही आसानी होती है। और ये देखिए कुछ बचे हुए हैं तो मैं इन्हें गमले में लगाऊँगी। तो फ्रेंड्स अब जो है मैंने मटर के पौधे को लगा दिया और अब मैं इनके ऊपर से पानी डालूँगी। पानी भी बहुत ही अच्छी तरह से डालकर जो है रख दूँगी और ऐसी जगह रखूँगी जहाँ पे बराबर धूप आती हो। तो फ्रेंड्स अब तो जो है ठंडी का मौसम है तो इन्हें धूप बराबर मिलनी चाहिए। धूप नहीं मिलेगी तो इनकी ग्रोथ अच्छी नहीं होगी। ये देखिए हमने जो है पानी बहुत ही अच्छी तरह से दे दिया। तो फ्रेंड्स अब हम इंतज़ार करेंगे इनके बढ़ने का और इनमें फल लगने का। और जब फल लगेंगे तो हम लोग मिल कर खाएँगे। और वैसे अब की बार जो है हम कांटे वगैरह रख देंगे ताकि जो है बंदर छू न सकें। तो फ्रेंड्स हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, जो भी गलती हो कमेंट में बताइएगा। Bye bye.